Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसा कि हम सब लोगों को पहले से पता है कि आज हमारा है वेडनेसडे, आज हो गई हमारी 28 अगस्त 2024 और आज वेडनेसडे का दिन हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है ये हम सब लोगों को पता है, क्योंकि आज हमारा 360 है और 360 का बेसब्री से हम, हम, हम सभी लोगों को हर हफ्ते इंतज़ार रहता है, बिकॉज कई हफ्तों से लगातार हमारे एस मुफारेह सर 360 के वेबिनार के अंदर आ रहे हैं और वहाँ से हमें बहुत सारी और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हमें एस सर के माध्यम से मिलती रहती हैं। तो आज हम सबको पता है कि कहाँ कहाँ पे जो है हमारा यूट्यूब सेशन पे, यूट्यूब चैनल्स पे हमारा 360 का वेबिनार लाइव होता है। तो जहाँ जहाँ हमारा ये 360 का सेशन लाइव होता है, द टॉप डॉट लाइव के जितने भी चैनल्स हैं आप उन सभी चैनल्स पर नज़र बना के रखिए और उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगी। मे बी उसी टाइम के अकॉर्डिंग ही हमारा हो सकता है कि हमारा 360 का वेबिनार स्टार्ट हो, जिस तरीके से पिछले कई हफ्तों से लगातार हो रहा है, यानी कि 11:30 बजे। फिर भी अगर टाइम में अगर कोई भी चेंजिंग वगैरह होती है तो हमें पता चल जाएगा। अब शुरू करते हैं अपने इस सेशन के लिए। कल मार्टी सर का जो सेशन था उसमें हमारे नए गेस्ट आए थे, बहुत ही फैंटास्टिक गेस्ट थे। मार्टी सर ने इस, इस सेशन को शुरू किया और कहा कि हमारे आज के जो नए मेहमान हैं बहुत ही ज़्यादा फैंटास्टिक हैं और मैं उनको नहीं जानता हूं, लेकिन मैंने उनके बारे में बहुत कुछ सुना है। हमारे यहाँ स्कूल खुल चुके हैं, अगले हफ्ते से स्कूल यहाँ पर जाने के लिए सारे बच्चे तैयार हो रहे हैं। बहुत ही वंडरफुल लेडी हैं जो आज हमारे न्यू मेहमान हैं। बच्चों की दादी हैं लेकिन पूरी तरीके से जवान दिखती हैं। मुझे नहीं पता कि उन्होंने अपने आप को किस तरीके से मेंटेन किया है। मैं यहाँ पर क्रिस जॉनसन सर से रिक्वेस्ट करूँगा कि वह हमारे न्यू गेस्ट लेडी के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन दें और उनको इनवाइट करें। इसके बाद यहाँ पे क्रिस जॉनसन सर का नंबर आया और उन्होंने कहा कि इनकी पर्सनैलिटी बहुत ही बेहतरीन है, वह बच्चों की दादी हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा मजाकिया भी हैं। वह एक फिनोमिनल लेडी हैं, बहुत ही अच्छी महिला हैं। मैं उनको हर समय चिढ़ाता रहता हूँ, मैं उनसे बात करता रहता हूँ। वह बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही हैं। मुझे मछली, इनको मछलियाँ पकड़ने का बहुत ही ज़्यादा शौक़ है और मछलियाँ पकड़ने वाले वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से मैंने देखे हैं इनके। इसके बाद क्रिस जॉनसन सर ने अपने न्यू गेस्ट को यहाँ पर इनवाइट किया और आज के जो हमारे न्यू गेस्ट थे उनका नाम था डैनी लाइन। जी हाँ, डैनी लाइन हमारे इस शो की नई गेस्ट हैं डायन लेनी। मैडम ने सभी का धन्यवाद दिया इस शो में बुलाने के लिए और उन्होंने कहा कि लोग मुझे बेबी फेस मामा के नाम से जानते हैं। जी हाँ, बेबी फेस मामा के नाम से जानते हैं। मेरे तीन खूबसूरत ग्रैंडसन हैं। मेरा घर कोलंबिया कनाडा में है जो वैंकूवर से लगभग एक घंटे की दूरी पर है। मेरी ज़िंदगी बहुत ही घटना से भरी हुई है। मैं एक बिग फैमिली से बिलोंग करती हूँ। इन्होंने अपनी फैमिली के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई, पूरी स्टोरी बताई। उनकी फैमिली लगभग 47 लोगों की फैमिली है, इसमें सभी लोग शामिल हैं। 8 साल की उम्र में ही वह आंटी यानी कि चाची बन गई थी। बहुत सारे स्ट्रगल, बहुत सारी परेशानियां फेस होती रही हैं उनकी फैमिली में। उनके पा-, उनके बाद उसके बाद जो है उनकी माँ का निधन हो गया और उसके बाद परिवार को मैनेज करने में प्रॉब्लम क्रिएट होने लगी, लेकिन किसी न किसी को तो यह ज़िम्मेदारी उठानी पड़ती है। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जा रहे थे, खर्च भी यहाँ पर बढ़ते जा रहे थे और फिर उनको पैसे कमाने के लिए काम की ज़रूरत भी थी। सभी ने अपने अपने तरीके से काम करना शुरू किया और मैंने भी। एक बार हम एक कैंपेनिंग कैंपेनिंग कर रहे थे और आपको जानकर के हैरानी होगी कि उस कैंपेनिंग के दौरान हमें क्या मिला। जी हाँ, आपको जानकर के हैरानी होगी कि उस कैंपेनिंग के दौरान हमको क्या मिला। आप अंदाज़ा लगाइए कि उस कैंपेनिंग के दौरान मुझे क्या मिला होगा। एक दोस्त ने मुझे माइक एलिसर की एक वीडियो को सेंड किया जो ऑन पैसिव के बारे में थी। उसके बाद और भी कई सारी वीडियोस को जो देखना मैंने शुरू किया, उसको खंगालना शुरू किया, उसके बाद मैंने इसको सर्च करना शुरू किया, तो बहुत सारी चीज़ें मुझे इसके बारे में पता चली कि ऑन पैसिव क्या है, किस टाइप की कंपनी है और ऑन पैसिव आने वाले टाइम के अंदर क्या करने वाली है। फाइनली मैंने अपना डिसीजन लिया और 2020 में मैंने अपना साइन अप किया। मैंने इसके अंदर एक फाउंडिंग मेंबरशिप के अंदर ज्वाइनिंग ले ली। आज मेरी फैमिली में सभी की ज्वाइनिंग है, सभी की आईडी है, ऑन पैसिव में लगी हुई हैं। हमारी फैमिली में कोई भी नेगेटिव नहीं है, कोई भी मुझे काम करने से नहीं रोकता है। अपनी कंपनी में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं जिसको लेकर के मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती हूँ, क्योंकि इसके फ्यूचर के बारे में जब हम सोचते हैं या जो हम सब लोगों के लिए कंपनी करने वाली है, ह्यूमैनिटी के लिए जो करने वाली है, जब हम इस इन सारी चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो मैं पूरी तरीके से एक्साइटेड हो जाती हूँ, क्योंकि ये एक ऐसी कंपनी है जो यहाँ पे खुद के लिए नहीं आ रही है बल्कि इस दुनिया के लिए आ रही है। ऑन पैसिव के बारे में मेरा विचार है कि जितना समय इसमें लगना था उससे कहीं ज़्यादा समय इसमें लग रहा है। एस सर जितना समय चाहते थे उससे बहुत ज़्यादा समय यहाँ पर लग रहा है। बहुत ही अप्रत्याशित अमेजिंग चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। दुनिया में बहुत सारे नेगेटिव लोग हैं जो चीज़ों पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रहे हैं, यानी कि नेगेटिव प्रभाव डाल रहे हैं, लेकिन हम इन सारी चीज़ों से उबर सकते हैं, हम इन सारी चीज़ों को ओवरकम कर सकते हैं। और आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे एस मुफारे सर भी बहुत सारी चीज़ों से यहाँ पे फेस कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को झेल रहे हैं, लेकिन उनको ओवरकम करना आता है कि इन सारी चीज़ों से ओवर कैसे उभरा जाता है, कैसे ओवरकम किया जाता है, कैसे इन सारे चैलेंजेस को फेस किया जाता है। आने वाले टाइम के अंदर ऑन पैसिव पूरी दुनिया में अपना एक अलग ही रंग दिखाने वाली है, क्योंकि जिस तरीके से ऑन पैसिव आ रही है उस तरीके से शायद आज तक किसी भी कंपनी ने अपना कदम नहीं रखा होगा। आगे उन्होंने बताया कि हमें पूरी तरीके से पॉजिटिव रहना होगा। ऑन पैसिव के लिए मैं पूरी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कर रही हूँ, इसलिए मुझे भी इसका बेसब्री से इंतज़ार है। मैंने कई बार सर से बात की है, उनकी मेमोरी बहुत ही ज़्यादा शार्प है, क्योंकि वह हर किसी को बहुत ही अच्छी तरीके से याद रखते हैं। वह हर किसी को उनके नाम से याद रखते हैं। इसलिए मैं उनको हर चीज़ के लिए धन्यवाद देती हूँ, क्योंकि यही एक ख़ास हमारे सीईओ सर की पहचान है कि यहाँ पे हर किसी को वह नाम से याद रखते हैं। उनकी मेमोरी जो है बहुत ही ज़्यादा तेज़ है और वह आज अगर हमारे बीच में हैं तो हम सब लोग बहुत ही ज़्यादा लकी हैं, क्योंकि हमारी जो एक सफलता होती है वह एक अच्छे इंसान के ऊपर भी डिपेंड करती है। सिर्फ और सिर्फ कंपनी के ऊपर डिपेंड नहीं करती है, बल्कि उसके अंदर जो हमारे कैप्टन है वह कैप्टन को कितना अनुभव है, कितनी सारी चीज़ों को वो संभाल सकते हैं, कितनी सारी चीज़ों को वो ओवरकम कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर भी डिपेंड करती है। मुझे पता है कि ऐ सर बहुत सारी चीज़ों को सहन कर रहे हैं, जी हाँ, प्रॉब्लम को झेल रहे हैं, उन्होंने सारी चीज़ों को अपने तक ही सीमित रखा है। मैं यहाँ पे लोगों को ट्रैक पर रखने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। कुछ लोगों के मैसेज और कॉल्स आते हैं तो मैं उनसे यही बोलती हूँ कि अभी कंपनी की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, लेकिन हम बहुत ही जल्दी कुछ अच्छा सुनने वाले हैं। जी हाँ, हम बहुत ही जल्दी कुछ अच्छा सुनने वाले हैं, इसके लिए मैं पूरी तरीके से एक्साइटेड हूँ। तो बस हम सब लोगों के लिए भी बिल्कुल उसी तरीके से एक्साइटेड रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मार्टी सर के सेशन के अंदर बहुत सारे न्यू गेस्ट आते हैं, अपनी जर्नी के बारे में बताते हैं, ऑन पैसिव में वो किस तरीके से आए उसके बारे में बताते हैं, और उसके बाद ये फ्यूचर किस तरीके से ऑन पैसिव के अंदर अपना फ्यूचर देखते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में वो बताते हैं। इसीलिए हमें भी अपना एक फ्यूचरिस्टिक विज़न यहाँ पर रखना चाहिए, जिससे कि हम हमेशा पॉजिटिव रह सकें। यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे होने वाला है, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। बहुत कुछ अच्छा सुनने भी वाले हैं, बहुत कुछ अच्छा देखने भी वाले हैं, और सबसे बड़ी चीज़ बहुत कुछ अच्छा पाने भी वाले हैं हम यहाँ पर हम यहाँ पर तो पूरी तरीके से हमें एक्साइटेड रहना चाहिए। आगे उन्होंने बताया कि मैंने अपनी लाइफ के लिए बहुत कुछ यहाँ पे सोच रखा है और मुझे पूरा बिलीफ सिस्टम है और बहुत ही जल्दी यह स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि अगर एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम होता है तो वह आपको कोई भी काम करने से नहीं रोक सकता। ऐसर का बिलीफ सिस्टम, ऐसर का जो विज़न है, मिशन है, वह पूरी तरीके से नीट एंड क्लीन है, पूरी तरीके से शार्प है। ऑन पैसिव के माध्यम से हमें वह सब कुछ मिलेगा जो हम अपनी लाइफ में चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे एस मुफारे सर ने बहुत सारे ऐसे कमिटमेंट हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम सब लोगों से कही हैं, और वो सारी की सारी चीज़ें हमारी ज़रूर पूरे होने वाली हैं, क्योंकि ऑन पैसिव एक ऐसा बिजनेस है जो अभी स्टार्ट तो नहीं हुआ है, लेकिन यह पूरी तरीके से वर्ल्ड वाइड अपनी पूरी तैयारी कर रहा है, क्योंकि ये डिसरप्टिव क्वालिटी का एक पूरा ह्यूमनिस्टिक एक बिजनेस बनने वाला है और एक पूरा हर एक सेक्टर के अंदर सॉल्यूशन लेकर के आ रहा है। अगर हम किसी को सॉल्यूशन देंगे तभी हमारे लिए वहाँ पे कुछ हो पाएगा। तो ये थी हमारी फुल इन्फॉर्मेशन कल हमारे न्यू गेस्ट के माध्यम से, जो कल मार्टी सर के सेशन में आए थे। और कल आज रात को साढ़े ग्यारह बजे हमारा थ्री सिक्सटी का वेबिनार है, उसको आपको अटेंड करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आज रात को साढ़े ग्यारह बजे ज़रूर अटेंड करिए, क्योंकि आपको पता है कि एस मुफारे सर के आने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पर बनी हुई है।
लास्ट में मैं आपको एक और मैसेज देना चाहूँगा, अगर आपने हमारा नया channel Money Management and Health Management अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने कुछ वीडियोस को अपलोड किया हुआ है, वो आपकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा बदलाव लेकर के आ सकती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि हम सब लोग यहाँ पर एक पैसिव इनकम कमाने के लिए यहाँ पर आए हैं। तो मैंने अपनी उस चैनल पर एक वीडियो को अपलोड किया है जिसमें मैंने बताया है कि हम दस हज़ार डॉलर पर मंथ, दस हज़ार डॉलर पर वीक, छः हज़ार डॉलर पर वीक, आठ हज़ार डॉलर पर वीक किस तरीके से हम वहाँ पर कमा सकते हैं। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। हमारे न्यूज़ चैनल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप उस चैनल को ज़रूर विजिट करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।